नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि clopiklot tablet का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, clopiklot tablet को कैसे लेना चाहिए और clopiklot tablet की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि clopiklot tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। क्लोपिक्लॉट एक ब्रांड नेम है। clopiklot tablet के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन क्लोपिडोग्रेल 75 एमजी होता है। clopiklot tablet एक एंटीप्लेटलेट ड्रग क्लास की दवा है। clopiklot tablet शरीर में खून को पतला करती है और शरीर की नसों में खून के क्लॉट बनने से रोकने में मदद करती है। clopiklot tablet खून को पतला रखती है, जिसकी वजह से दिल का दौरा पड़ने का और लकवा लगने का जोखिम कम हो जाता है। जिन व्यक्तियों को पहले कभी दिल का दौरा पड़ चुका है या लकवा लग चुका है, ऐसे व्यक्तियों में दिल का दौरा पड़ने का या लकवा लगने के जोखिम को कम करने के लिए भी डॉक्टर clopiklot tablet को लेने की सलाह दे सकते हैं। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में clopiklot tablet की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में clopiklot tablet की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे नाक से खून आना, दस्त होना, बदहजमी होना, सीने में जलन होना और पेट में दर्द होना आदि साइड इफेक्ट्स clopiklot tablet की वजह से हो सकते हैं। clopiklot tablet खून को पतला करती है, जिसकी वजह से कोई चोट लगने के बाद अधिक खून बहने का जोखिम अधिक हो जाता है। अगर आप clopiklot tablet को ले रहे हैं और अगर आपको ज्यादा चोट लग गई है तो आपको तुरंत ही नजदीकी हॉस्पिटल में जाना चाहिए ताकि अधिक ब्लीडिंग होने के जोखिम को कम किया जा सके। अब हम डिस्कस करेंगे कि clopiklot tablet को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। clopiklot tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर क्लोपिक्लॉट 75 एमजी टैबलेट को दिन में एक ही बार लेने की सलाह देते हैं। clopiklot tablet को हर रोज एक निर्धारित समय पर लेना रिकमेंडेड होता है। clopiklot tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि clopiklot tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। अगर किसी व्यक्ति की कोई सर्जरी होने वाली है या दांत निकलवाना है तो ऐसी स्थिति में डॉक्टर सर्जरी करने से या दांत निकालने से एक से लेकर 2 सप्ताह पहले clopiklot tablet को बंद करने की सलाह दे सकता है। इसलिए यदि आपकी सर्जरी होने वाली है या आपको दांत निकलवाना है तो आपको clopiklot tablet के बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए। शरीर में प्लेटलेट्स कम होने पर, पेट में अल्सर होने पर, पेट में ब्लीडिंग की समस्या होने पर, हीमोफीलिया होने पर, ब्रेन हेमरेज होने पर और लिवर या किडनी की कोई गंभीर बीमारी होने पर clopiklot tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना clopiklot tablet को नहीं लेना चाहिए। पेट में गैस और एसिडिटी को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स दवाइयाँ जैसे इसोमेप्राजोल, ओमेप्राजोल, पैंटोप्राजोल और रैबिप्राजोल आदि दवाओं के साथ clopiklot tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। इसके अलावा दर्द को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली नॉन स्टेरॉयडल एंटी इंफ्लेमेटरी दवाइयां जैसे एसिक्लोफेनेक, डाइक्लोफेनेक, आइबुप्रोफेन और निम्सुलाइड आदि दवाओं के साथ भी clopiklot tablet को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है। अभी इसके बारे में पर्याप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि clopiklot tablet प्रेग्नेंट महिलाओं को नुकसान पहुंचाती है या नहीं, इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं को डॉक्टर clopiklot tablet को लेने की सलाह तभी देते हैं जब clopiklot tablet का देना बहुत ही जरूरी हो। और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए clopiklot tablet का सेवन करना रिकमेंडेड नहीं है। स्तनपान करा रही महिलाओं में clopiklot tablet मां के दूध के जरिए बच्चे तक पहुंच सकती है और दूध पीने वाले बच्चे में साइड इफेक्ट्स पैदा कर सकती है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका clopiklot tablet से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।